हेलो इस्टूद्स तो आज इस लिए में अग्यान हम सीखने वाले चेक्टर लॉड कंट्रोल टेक्निक इस चेक्टर का एक थर्ड वीडियो होने वाला है इसके पहले दो वीडियो अप्लोड हो चुके है जिसकी लिंक में डिस्केशन में देनुगा आप चैक और जुरू उस दो वीडियो में रहले वीडियो में शुरू traitor लिए। उसकी बात कर लेता हूँ मैं तो यस चेक्टर की दो मैथड थी एक है पोन दो मैंतो कैसे सॉल्व करना है उसका बेजिक समस में ने दो वीडियो में एक्स्प्रेंड किया हुआ है तो वह वीडियो जरूर चेक आड कीजिएगा बात करता हूँ आज की सुर्दी तो आज में इंपोरेंट टॉपिक आपको सिखाना वाला हूँ वो टॉपिक है ए ओक्यू एन ए ट और वो फॉर्मुलाय प्डेस इंटु पी ए पी ए मिस्टों प्रब्रब्लेटी फाइंड आट करेंगे वो और प्डेस निस्टों इफ्टिव प्रब्लेटी उती है जो समस में गीवर उती है वो बात करता हूँ सेकेंड ए टी आई फुल्फरम होता है ए ए फॉर एवरेज टी फॉर टोटल एड आई फॉर इंस्टेक्शन मिस्ट एवरेज टोटल इस्टेक्शन ओके सरेजा स्कूल इता पास इसको भी फाइंड आट करने का एक फॉर्मुला है तो ए टी इस इकल टो ए प्लस ब्रेकेट कैपिटल एन माइन से स्मॉल एन अनधर ब्रेकेट में वर म आट पोईजर कॉन से महतर कब लगानी वह संजा चुका तो चलिस में धर को समदने के लिए में समसे प्रैक्टिकल हो कि तुम्हें जो समस लेने वाला हूं वह ए एक्शेस का समसे एक्शेस का कुश्र नंबर में लेने वाला हूं वह ट्वेंटी नाइन ऑक्या है लिखा ग और आपके लिए helpful वीडियो रोज अप्लोड होते रहेंगे और आप चाहे तो प्लेश भी चेक और कीजिएगा और देखिएगा जब वीडियो तो चली स्टाट करते हैं तो देखिए आप अपर पीड़ेश अल्रेटी गीवन है 0.5% यह डिफेट्टी की प्रब्रेटी दी ग और पीड़ेश दिया गया है 0.5% तो तीके सैंप्लिंग प्लान में से जो एक थाउसन है वो मना कैपिटल N बन जाता है जो 400 है वो स्मॉल N कहलाता है और जो 1 दिया है वो D कहलाता है बट 1 मैक्सिमुम है जीरो और वन लेना रहेगा पीड़ेश की बात करता तो पीड़ेश देखियाँ 0.5% लिखा गया है तो % means होता है 0.5 divided by 100 तो 0.005 बन जाएगा ओके अब मैं सबसे पहले AQ और ATI के लिए में क्या निकालना पड़ता है पीड़ेश दोनों के लिए find out करना रहता है तो पीड़ेश के लिए दो मैथड़ा अप्लाई होगी तो उसके लिए में क् चैक और करना होता है capital N देखना रहता है तो capital N की value अगर 200 से more रहेगी तो poison method अप्लाई होगी और 200 से less रहेगी तो hypogeometric तो capital N की value 200 से क्या more है तो यह कौंसे method अप्लाई करेंगे probability के लिए वो होगा poison method अप्लाई करेंगे तो यह कैसे solve होता है उसके लिए में वीडियो अप्लाई कुछा होगी वीडियो जरू check out कीजिएगा तो पहले बात करते हैं हम लोग इसमें हमें साब final करना होता है small NPDES final करना रहता है पहले जो value हमें formula में apply करना ही रहेगी small NPDES तो small N का small होगा है आप तो small N is 400 PDES तो PDES कित तो PA is equal to formula E raise to small NPDES into small NPDES की D आजाएगा अपन में क्या रहता है D factor यह इसका poison का formula अब हम इसमें value रखेंगे एक बाद D बराबर 0 के लिए में probability जाहिए और होई 1 के लिए बी चाहिए तो दोनों का हम साथ में solve करेंगे तो चलिए value रखते हैं हम आपर हम लोग E, NP बराबर कि लेंगे आपर 0 अपन में D बराबर 0 factor यह प्लस अब 7 D के बराबर 1 के लिए करेंगे E, NP बराबर 2, NP बराबर 2, D बराबर आजाएगा 1 अपन में 1 factor अब answer find out करना है तो E raise to 2 तो 2 दिया गया उसके value sums में given होगी always होगे बहुत से लों में कमेंट करके पुछा value ना दियो तो exam म sums में ना भी हो कभी-कभी तो देखिए 29 में E raise to 2 की value दिये 0.1353 यह value given as sums के अदर, तो E raise to 2 जो 2 दिया गया उसके value होगे 0.1353, 2 की 0 तो always 1 आता है और 0 factor का answer भी 1 ही आता है, plus again E की 2 दिये value 0.1353, 2 का one time करेंगे 2, 1 factor का answer होगा 1, final answer लिख देंगे तो इसका आजाएगा 0.1353, प्लस इसका answer होगा 0.2706, और हमें क्या करते हैं, दोनों को add कर देंगे, फाइनला answer होगा 0.4059, यह जो answer है हमारे PA probability का answer है, तो sums नहीं complete नहीं हुआ है, हमने अब हमें find out कि अब हमें find out करना है AOQ और ATI, ओके उसके लिए formula आपना देख सकते हो, यह रहा, AOQ का formula है P dash into PA, तो यहीं पर में apply कर देख सिखा देख आपको, AOQ is equal to A P dash into PA, तो P dash means defective की probability sums में given होती है, तो यह आपर किया है, क्या मिला है 0.005, यह मारा P dash है, 0.005 into PA, जो हमने probability find out की है, तो आपना, वो answer हमने find out किया है, 0.4059, तो यह value लिख देना, 0.4059, और क्या करना रहेगा इनका, और हमने answer बन जाएगा, 0.0020259, मैंने complete digit लिख दिये, यह आपका answer रहेगा, AOQ का, अब Sam, हम A T I के लिए apply करेंगे, A T I के लिए find out किया लिए लिखा आगया, तो A T I का formula अप्लाए करेंगे, small n plus another bracket, capital N minus small n, second bracket, 1 minus PA, right, value हम लग देंगे, सारी value हमारे पास है, small n है, आपका सम n है, 8,000, right, ना, तो आप value में रख देते, small n आएगा, हमारा 400, plus capital N, 8,000 minus 400, another bracket, 1 minus PA, जो हमने find out किया है, probability, poison के थूरू जो हमना answer आया, 0.4059, इसके लिए हमना find out किया था, 0.4059, अब मैं solve करना है, तो पहले दोनों bracket को open करेंगे, right, 400 plus, यहाँ पे minus करेंगे, तो 7,600, यहाँ 1 क्या करेंगे, less करेंगे, तो 0.5941, अब क्या करना, पहले दोनों bracket का into कर देना रहेंगा, हमारा, तो into करने पर आएगा, 4515.16, अब दोनों को plus कर देंगे, financier 4915.16, यह हमारा हो गया ATI, और यह हमारा हो गया solution, यह AQ का answer और यह ATI हैगा, तो यह हो गया हमारा complete solution, main topic होता है, यह पो अब करना, right, उसके बाद यहाँ पर AQ और ATI दोनों formula अप्लाए करने से हमारा answer आ जाएगा, तो आज की वीडियो के इतना रहते हैं, नेक्ट वीडियो देखने के लिए, आप चैनले को जरूर सबसेक कीजिएगा, और share करना ना भूलिए, जिसमें जली से जली 1000 की family बन सके, thank you.